कि आप खुश होंगे और गाइज मेरा पहला ब्लोग मैंने भी फाइनल डिसीजन कर लिया कि मुझे भी ब्लोग बनाने हैं तो गाइज मैं अभी फिलाल अपने बारे में आपको बता देना चाहता हूं गाइज मैं यूपी से कुछी नगर्जीरे से बिलांग करता हूं मेरा सोहनलाल है और गाइज मैं फिलाल मालदीप में हूं जोब के लिए मैं मालदीप में आया हूं मुझे एक मन्त हो गया है और गाइज मैं अब भी मालदीप में ही जो छुटी का डाइम मिलेगा एक दिन का हफ्ते में एक वीक में को चुटी मिलता है तो इसके साब से मैं आएगा हो मतलब कुछ अलग क्वाल्टी का होगा जो गाई जो समाजिक सोच्छल वर्किंग के हिसाब से गाई जो देखिए मैं अपने रूम से निकल चुका हूँ गाई और मेरे पेशे एक जो मेन हाइब रोड है और मैं रोड को पकड़का मैं चला हूँ गाई तो तो तो मुझे मास्क लगाना पड़ रहा है तो मैं मतलब ब्लोक कर सकता हूँ लिकनी तर अधर कंट्री में गाईड एलाओ नहीं है इसके लिए मुझे मास्क लगाना पड़ रहा है और फिर हम मैं आगे चलना हूँ अभी कुछ ताइम के बाद आपको दूसरे लोकेशन समुन समुन्दर के तरफ आगे मैं बढ़ रहा हूँ कुछ ताइम एक वाद समुन्दर आ जाए गाई दिस माल्दीव का कुछ उरत ना जा रहा है माल्दी में जितने भी घर है आप इसके उपर च्छत नहीं है और घरों की मतलब कोई गारंटी नहीं है कि मतलब घर का कोई ऐसा तो गाईज आप देख सकते हैं कि अब समुन्दर कुछ ही पलों में हमारे सामने आ जाएगा और आपको देखने को मिलेगा तापू चारु तरफ से समुन्दर से घिरा हुआ टापू है और आपको मतलब विश्वास है कि यह टापू आपको पसंद आएगा और अच्छा ल अच्छा होंगे तो गाईज अच्छा पारिश में है तो गाईज निचूरल कंट्री है गाईज यह मतलब ज्यादा गर्मी और ज्यादा पानी भी नहीं होता है तो गाईज हम आच्यके हैं समुन्दर गेट परण आपको दिखाते हैं तो गाईज अब सामने समुन्दर आप देख सकते हैं समुन्दर की लहरे क्या कह रही हैं आज मौसम भी जादा गाईज खराब है कियों रात बास लासास से बारिस हो रही है दिने भी बारिस हुई है और यहां पे आपको एक पीक अप दो बाइक और गाईज सामने समुद्र का नजारा लहरू के साथ आपको दिखाई देंगी मालदीब की लहरे भी गाईज एक अपकास माइक्रोफोन है पर थोड़ा साद देख सकते हैं गाईज समुद्र का नजारा ।ो गाईज आज होग काउग अच्छा लग रहा होगा एमालदू समिंद्र की निजारे लारे कुछ कहती है तो गाईज मैं आसा और विश्वास करता हूं कि आप कोई मेरा ब्लोग पसंद आएगा तो गाईज अब मुझे आशिरबाद और सपोर्ट करिए और नेक्स वीडियो के साथ मिलते हैं गाईज के बाए